हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके? आपका जो आदेश था, आदेश केन्स पे बनाइए, Inox green ipo पे बनाइए। आप आईपीओ की वीडियो ज़्यादा बनाते नहीं, तो ये सही है कि आईपीओ की वीडियो ज़्यादा मैं इसलिए नहीं बनाता क्योंकि मुझे लगता है मैंने आपको इतना सिखा दिया है कि स्टॉक अंडर वैल्यू है, ओवर वैल्यू है, कंपनी प्रॉफिट में है, लॉस में है, ये सब जज करते हुए आईपीओ में अप्लाई करें। लेकिन फिर भी आप कहें और हम ना माने, ऐसा भी नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर भी ट्विस्ट है। फंस न जाना, अप्लाई करने से पहले पूरी वीडियो देख लेना। ये मैंने टाइटल डाला है, इसको मैं प्रूफ कर दूंगा आज की वीडियो से। और उससे पहले दिल से thank you कि जो कल मैंने अनाउंसमेंट किया, जो गिफ्ट आप लोगों को दिया, पसंद आया है और बम्पर आप लोगों ने बुकिंग किया है। ग्यारह दिसंबर से free stock market master class Lucknow में होना है। मैं आपको सिखाने वाला हूं नौ बजे से पाँच बजे तक, और भी इंडिया के एक से एक बेहतरीन दिग्गज लोग आपको सिखाने वाले हैं। तो चाहे ऑप्शन हो, स्विंग हो, फ्यूचर हो, इन्वेस्टमेंट हो, सब आप सीखने वाले हैं। तो अगर आपने अभी तक google form नहीं भरा है तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट में पिन है, फटाफट google form भर दीजिए। और प्यारी बात यह है कि लखनऊ की टिकट बुक कर लीजिएगा क्योंकि लिमिटेड सीट है और ऐसा मौका सिर्फ साल में एक बार आता है, बार-बार नहीं आता है। तो ये मौका आपके हाथ से जाना नहीं चाहिए। तो अब हम बात करते हैं सबसे पहले kaynes ipo की। इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट बनाने वाली कंपनी है, आठ सौ अंठावन करोड़ का आईपीओ है, पाँच सौ तीस करोड़ का फ्रेश इशू है। पैसे से क्या करेंगे, प्रोडक्शन बढ़ाएंगे, वर्किंग कैपिटल को पूरा करेंगे और कर्ज को चुकाएंगे। दस से चौदह नवंबर तक खुला है, यानी चौदह नवंबर को बंद हो जाएगा। प्राइस बैंड फाइव फाइव नाइन से फाइव एटी सेवन। मैसूर की कंपनी है, बड़ी कार कंपनी और रेलवे के लिए इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट बनाती है। प्रोडक्ट का रेंज भयंकर है, गाड़ी की हेडलाइट, पिछली light, printed circuit board assembly, industrial customer के लिए street light controller, smart meter बनाती है। डिफेंस सेक्टर के लिए थर्मल इमेजिंग सिस्टम भी बनाती है। अब इनका जो पैसा आता है ना, चार चैनल। पहला चैनल ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर के लिए बॉक्स बनाना, वहां से इनकी जो इनकम है वो तेईस परसेंट की हिस्सेदारी। वहीं पर ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर के लिए टंकी सॉल्यूशन तैयार करना, वहां पर इनकम में इस पार्ट की हिस्सेदारी छियासठ परसेंट। और तीसरा है ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर के लिए ओरिजिनल डिफाइन, डिजाइन मैन्युफैक्चरिंग करना, और, और यहां पर से पाँच परसेंट। और चौथा है प्रोडक्ट इंजीनियरिंग, जहां से बचा हुआ आता है। तो इस तरीके से इनका रेवेन्यू हंड्रेड परसेंट क्रिएट हो रहा है। चाइना प्लस वन स्ट्रेटजी का फायदा लेना है, दो साल में अपनी प्रोडक्शन को चार गुना करना चाहती है। और पता है आईपीओ आने से पहले ही ढाई सौ करोड़ का कैपेक्स प्लान है, यानी हम और प्रोडक्शन बढ़ाएगा और बेहतर करेगा। पिछले एसेट टर्नओवर करीब चार गुना रहे हैं, नई कैपेसिटी चालू हो जाने पर एक हज़ार करोड़ का टर्नओवर हो जाएगा। यानी कंपनी पहले से बम पिलाट काम कर रही है और आगे भी बम पिलाट काम करेगी। अब कमाई का क्या कहानी है तो देखिए, दो हज़ार बीस से दो हज़ार बाईस के बीच में अड़तीस परसेंट सालाना की दर से जो है ना आमदनी सात सौ दस करोड़ रुपए रही है, यानी अड़तीस परसेंट की सालाना दर से बढ़ी है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट यानी इबिटा पे आओगे तो पचास परसेंट बढ़कर तिरानवे करोड़ हो गया। इसका मतलब क्या है भैया, सब कुछ अच्छा है, नेट प्रॉफिट चार गुना बढ़ गया, राइट। तो ये तो एक बहुत स्ट्रांग फाइनेंशियल आता है। तो यहाँ पे एक और बताऊं, मतलब लास्ट फाइनेंशियल ईयर में जो इनके पीयर हैं यानी कॉम्पिटिटर हैं, उनके बीच में इनका ऑपरेटिंग मार्जिन बहुत ज़बरदस्त, इन्होंने जो इन्वेस्टमेंट किया है उस पर आने वाला रिटर्न बहुत ज़बरदस्त, यानी सबको पीछे छोड़ दिया, हम आगे हैं। तो ये तो बड़ी अच्छी गुडी गुडी बातें हैं, बड़ा मज़ा आ रहा होगा। लेकिन अब रिस्क भी है। रिस्क क्या है? तो रिस्क ये है कि इनका काफ़ी बड़ा हिस्सा कुछ ही कस्टमर से आता है, तो कुल आमदनी का करीब 44.5% हिस्सा टॉप 5 क्लाइंट से आता है, यानी एक भी क्लाइंट नाराज़ तो बहुत मेजर इंपैक्ट आ जाएगा। और इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम और डिज़ाइन मैन्युफैक्चरिंग में होड़ बढ़ रही है तो कंपटीशन भी उतना तेज़ हो रहा है, नेक टू नेक, यानी मार्जिन, प्रॉफिट मार्जिन पर इंपैक्ट हो सकता है। अब यहाँ पर वैल्यूएशन पे को समझते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 2022 के अपना जो इनको मुनाफा है ना, उसके 82 टाइम्स पर वैल्यूएशन डिमांड कर रहे हैं, जबकि जो इनके कॉम्पिटिटर हैं वहां पर से देखें तो ये 137 गुना पर ट्रेड कर रहे हैं। तो ये कई चीज़ें ऐसी हैं जो वैल्यूएशन वाइज महंगी हैं, बिल्कुल महंगी हैं, लेकिन इनका ऑर्डर बुक गजब का है, 2226 करोड़ का है। इससे पता चलता है कि इतने बड़े ऑर्डर बुक से इनका इनकम बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। कंपनी को फ़ायदा किससे मिलेगा? चाइना प्लस वन रणनीति से। उसके बाद इनका जो मार्जिन प्रोफाइल है कॉम्पिटिटर से अच्छा है। अब इनका फोकस कहाँ पे है, वो एक बड़ा मज़ेदार चीज़ है, कम वॉल्यूम वाले कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट पर जिस पर दूसरी कंपनियां नहीं जाती हैं। तो इनके मद्देनज़र आपको क्या है, कंपनी अच्छी है, सब कुछ सही है, वैल्यूएशन ज़्यादा मांग रहे हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए ज़्यादा सही है, और लॉन्ग टर्म के लिए ज़्यादा सही है तो पिछले 2020 और 21 में आपने कई सारी ऐसी कंपनियां देखी जो बड़ी धमाका थी, बहुत बढ़िया लिस्टिंग गेन हो गया, उसके बाद क्या हुआ, गिरने लगा, गिरने लगा, गिरने लगा, लोग परेशान, अरे क्या हुआ, तो अरे भैया वो वैल्यूएशन ज़्यादा था, उस वैल्यूएशन को एडजस्ट कर रहे हैं, तो वही चीज़ आपको सस्ती मिल रही है एक लॉन्ग टर्म व्यू से। तो कुछ ऐसा जो भी हो, तो ओवरऑल सिनारियो क्या निकल के आया, तो सिनारियो निकल के आया कि मेरा जो विजन है ना, कंपनी के प्रति प्यार मोहब्बत सब सही है, बट वो लॉन्ग टर्म का है, 5 साल का व्यू है। तो वहाँ पे हो सकता है जैसे दूसरी कंपनियाँ जब भी लिस्ट हो जाती है उसके बाद क्या होता है, जब प्रॉफिट बुकिंग या कोई भी बहाना मिलता है कि चलो अभी तो अच्छा रिजल्ट है, खराब रिजल्ट भी तो आएगा, सबके दिन आते हैं, तो उसमें क्या होगा, सस्ता प्राइस में भी मिल सकता है। तो ये एक पॉइंट ऑफ व्यू ऐसा है जहाँ पे मुझे लगता है कि वो चीज़ मिल सकती है। बट ओवरऑल लिस्टिंग गेन का नज़रिया ऐसा आता है कि मेरे को लगता है जब तक 25-30% का लिस्टिंग गेन ना मिले बेकार वाली बात है। मतलब मेरा नज़रिया, आपका नज़रिया ज़रूरी नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा कि आपका नज़रिया हो, हो सकता है आपका, मतलब मेरा नहीं है, तो मुझे 25 से 30% में मज़ा आता है, तो वो मुझे लगता है थोड़ा सा मुश्किल होने वाला है 25 से 30% के लिए। तो ये लॉन्ग टर्म का रीज़न है और 25 से 30% यहाँ पर मुझे मुश्किल लगता है, तो that is the big reason कि ये कहानी है। डीमेट ट्रेडिंग अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप अकाउंट ओपन कर लीजिएगा, स्पेशल Telegram में हम ऐड कर देंगे। अब हम बात करते हैं दूसरा आइनॉक्स ग्रीन के बारे में। 11 नवंबर को खुल रहा है, यानी कल खुल गया, आज 12 है।
पंद्रह नवंबर तक रहेगा। प्राइस बैंड इकसठ से पैंसठ। अब इसमें तीन चीजें हैं जो सबको अट्रैक्ट कर रही हैं, धमाका। पहला, ग्रीन शब्द का जुड़ा होना, और ग्रीन होते ही ग्रीन एनर्जी, ग्रीन एनर्जी आ जाता है। दूसरा, साठ रुपए का शेयर है, सस्ता शेयर है, ले लो भैया ले लो, राइट। और तीसरा पता है 740 करोड़ का आईपीओ, यानी छोटा आईपीओ। तो जैसे ही आईपीओ छोटा, आईपीओ का साइज छोटा, स्टॉक का शेयर छोटा और ग्रीन एनर्जी वैसे ही बम्पर अप्लाई तो यूं ही हो जाता है इन बातों पर, और इसके साथ वही हो रहा है, राइट। चलिए समझते हैं आगे। तो 740 करोड़ जुटाना है, 370 करोड़ नए शेयर ने जारी किए हैं, 370 करोड़ का ओएफएस है। और पता है गौतम अडानी से कनेक्शन है जी, क्या कनेक्शन है बताता हूँ, पहले वीडियो को लाइक तो कर दीजिए, बाद में भूल जाइएगा। देखिए आइनॉक्स विंड की जो आइनॉक्स विंड है उसकी सब्सिडरी कंपनी है, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु में। तो आइनॉक्स जीएफएल समूह की कंपनी का हिस्सा। तो आइनॉक्स विंड की वर्तमान में अभी के टाइम में आइनॉक्स ग्रीन सर्विसेज में 93.84% की हिस्सेदारी है। और हाल में ही आइनॉक्स ग्रीन एनर्जी सर्विसेज ने अपने तीन स्पेशल यूनिट में अपनी समूची इक्विटी हिस्सेदारी किसको बेची? गौतम अदानी की कंपनी अदानी ग्रीन एनर्जी को बेच डाली। ये है कनेक्शन। अब बात करते हैं कि भैया इस कंपनी पे 900 रुपए का कर्ज है, सॉरी 900 रुपए का <laughs> नहीं, 900 करोड़ का कर्ज है, दो साल से लॉस में है, मौजूदा स्तर पर कंपनी के वैल्यूएशन महंगे हैं, company wind power operation and maintenance की सर्विस देती है, और आइनॉक्स विंड की तो सब्सिडरी मैंने बता ही दिया। और जैसा कि मैंने बताया रिटेल पोर्शन फुल्ली सब्सक्राइब्ड हो चुका है, तीन कारण मैंने ऑलरेडी बता दिया। तो अब यहां पर जो कहानी है वो ऐसा है कि भैया अप्लाई करें या ना करें। मैंने कहा कि लोगों का दीवानापन किस तीन चीज़ पर है वो मैंने बता दिया। तो अब यहाँ पे आप मुझे बताओ कि ये जिसकी सब्सिडरी है उस कंपनी ने क्या आपको पैसे कमा के दिए हैं? कमेंट में बताइए। क्या वो कंपनी मल्टीबैगर बनी है? कमेंट में बताइए। उसका मैनेजमेंट के बारे में भी बहुत कुछ होता है, सब सही है। तो यानी इस पे टैग क्या है? स्पेशल टैग है ग्रीन एनर्जी का, सरकार जिस पे काम कर रही है आगे बहुत कुछ करेगा तो करेगा। देखिए सब कुछ मिल सकता है, कुछ भी इसमें हो सकता है, क्योंकि gmp भी नौ रुपये के करीब चल रहा है, क्योंकि पब्लिक को रीज़न मैंने बता दिया। तो मेरे लिए नज़रिया है वेट एंड वॉच का, ज़रूरी नहीं कि हर जगह हम ही अप्लाई करें और हर ही जगह हम ही पैसे कमा लें। तो ये मेरा क्लियर कट नज़रिया है। बाकी कुछ रहेगा तो मैं लेटेस्ट Telegram और Twitter पे, पता है अब Telegram Twitter बदल गया है, एकदम फास्ट क्विक, हर थोड़ी देर में कुछ ना कुछ स्टॉक मार्केट की गर्मा गर्म खबर दे रहे हैं। तो Telegram से जुड़ जाइए, मैं कुछ दूंगा, बट स्टिल लगता है भैया कर्ज है, वैल्यूएशन महंगे हैं, पहले वाली कंपनी ने भी कुछ वैसा खास किया नहीं है, तो खाली एक ग्रीन के नाम पर कितना ग्रीन कर लेंगे, है ना। तो इशारा काफ़ी है, वीडियो को प्यार देते रहिए और कैसा लग रहा है नया तरीका ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.